Welcome to my YouTube channel N F E farming and entertainment. तो आज हम सिखाएंगे स्टोन फ्रूट में किस तरीके से हमने कलमें करनी है। तो आज मैं बादाम की grafting कर रहा हूं और ये grafting जो है टंग grafting की जा रही है। टंग का मतलब होता है कि जीभ टाइप हमें बनानी होती है। और ये वीडियो उन बागवान साथियों के लिए है जिनको कि grafting करनी नहीं आती है या फिर अच्छे तरीके से grafting करनी वो नहीं जानते हैं। तो इस वीडियो को ध्यान से समझे किस तरीके से आपने grafting करनी है। तो स्टोन फ्रूट में <coughs> grafting करनी बड़ी मुश्किल होती है, इसमें grafting टिकानी बड़ी टफ होती है। तो इसीलिए पहले इस तरीके से कट हमने लगाना है। पूरी स्किन से स्किन हमारी मिलनी चाहिए। और अच्छे से हमें कलम तैयार करनी है। जल्दबाजी में कलम हमें नहीं बनानी है, बेशक थोड़ा सा टाइम लगे कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि स्टोन फ्रूट जब हम कलमें करते हैं तो ये ड्राई फ्रूट मेरे पास है बादाम। बादाम की मैं इसमें अभी grafting कर रहा हूँ, बाद में पलम की grafting की जाएगी। तो इस तरीके से हमें कट लगाना है। अंदर का गुद्दा बिल्कुल भी नहीं फटना चाहिए, इस बात का ध्यान ज़रूर रहे। अगर अंदर का गुद्दा फट गया तो हमारी जो कलम है वो नहीं चलेगी। इस तरीके से बिल्कुल स्किन से स्किन इसकी मिलानी होती है। और ये अगर अच्छे से कलम सेट नहीं होती है तो उसको दोबारा निकाल करके सेट कर दें।
इसमें यहाँ थोड़ा सा कट मारना है ये, और आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो है यहाँ पर बिल्कुल स्किन से स्किन अच्छे से मिल रही है। <coughs> ये बादाम की कलम मैंने अभी की, और इसको अच्छे से रैप कर देना है हमें ताकि इसमें हवा ना घुसे, पानी इसके अंदर ना घुसे। इस तरीके से इसको रैप करना है अच्छे तरीके से। और ये कलम बाद में हिलनी नहीं चाहिए। अगर ये कलम बाद में हमारी हिल जाती है तो आपकी कलम अच्छे से नहीं लग पाएगी। और ऊपर से भी ये अच्छे से कसना होता है ताकि यहाँ से हवा पानी ना घुसे। इस तरीके से रैप इसको करना है। ये आलमंड की कलम, आलमंड की मैंने grafting की, टंग grafting इसको बोलते हैं। तो ये आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने कलम सेट करनी है। ड्राई फ्रूट की ये मैंने इसमें कलम लगाई, बादाम की कलम है, और ये इसको हमने स्टोन फ्रूट के ऊपर कलम किया। और जो ड्राई फ्रूट की कलम होती है वो हमेशा स्टोन फ्रूट के ऊपर ही लगाई जाती है।